Good morning student, class fourth chapter आपका चल रहा था टिमटिम तारे और उसका फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो गया था। अब सेकेंड पार्ट में हम आते हैं। फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको समझाया था कि यहाँ पे बच्चों की अपने टीचर से बात हो रही थी और अध्यापिका जो थी वो बच्चों को समझा रही थी कि सूर्य की जो सूर्य जो है वो पृथ्वी से लगभग नौ करोड़ तीस लाख मील दूर है। तारे तो इससे भी कई गुना अधिक दूर हैं, लेकिन वो दूर होने की वजह से हमको छोटे दिखाई देते हैं। ओके, जो तारा पृथ्वी से सबसे अधिक पास में होता है उसका प्रकाश हम तक लगभग चार वर्षों तक पहुंच पाता है। कुछ तारों का प्रकाश तो अभी हमारी पृथ्वी पर पहुंच ही नहीं पाता है। ठीक है, इसके बाद में अमित कहता है मैडम से कि हमने ध्रुव तारे का नाम सुना है, आप हमें उसके बारे में बताइए। अध्यापिका, प्राचीन कथा के अनुसार राजा उत्तानपाद के पुत्र पर प्रसन्न होकर प्रसन्न होकर भगवान ने उसे एक चमकीला तारा बना दिया। इसके बाद एक इसके एक और सप्तऋषि मंडल के साथ सप्तऋषि मंडल के सात तारे हैं। हवाई जहाज़ हवाई जहाज़ के चालक ध्रुव तारा देखकर दिशा का पता लगाते हैं। ओके स्टूडेंट, इसके बाद में अनुष्का एक अपने टीचर से पूछती है, मैडम कुछ तारे सफ़ेद कुछ नीले क्यों दिखाई देते हैं? अध्यापिका, तारे का लाल, नीले और सफ़ेद रंगों में दिखाई देते हैं, इन्हीं से उनके ताप और आकार का पता चलता है। ठीक है, लाल रंग का तारा सबसे बड़ा होता है पर उसका ताप सबसे कम होता है। ठीक है, नीले और सफ़ेद तारे सबसे छोटे होते हैं पर इनका ताप सबसे अधिक होता है। नीले और सफ़ेद तारे नीले और सफ़ेद तारे सबसे छोटे होते हैं, पर इनका ताप सबसे अधिक होता है। लाल रंग का तारा सबसे बड़ा होता है, पर उसका ताप कम होता है। ओके, अब अंबिका कहती है मैडम से, मैडम ये आकाश गंगा क्या होती है? टीचर कह रही हैं, आकाश गंगा एक गैलेक्सी है। गैलेक्सी असंख्य तारों का समूह होता है। जियो में आपको पढ़ाया गया होगा कि हमारी गैलेक्सी में असंख्य तारे होते हैं, ठीक है। इन हमारा सौरमंडल इसी गैलेक्सी का एक छोटा हिस्सा है। मैडम, अब नाव्या कहती है, मैडम मेरी समझ में एक बात नहीं आ रही, ये तारे एक दूसरे के इतने पास पास हैं और तीव्र गति से चक्कर भी काट रहे हैं, फिर इनकी आपस में टक्कर क्यों नहीं होती है? ठीक है, तो टीचर कह रही हैं ये एक दूसरे से काफ़ी दूरी पर चक्कर काटते हैं। आकाश में उड़ते पक्षी भी हमें एक दूसरे के पास पास दिखाई देते हैं, किंतु वे दूर होते हैं। यही बात है कि तारों, यही बात तारों पर भी लागू होती है। ठीक है, अब देखते हैं आप जो इम्पोर्टेंट नोट्स होता है उसको आप समझ लीजिए। हमारी आकाशगंगा की तरह ब्रह्मांड में अनेक आकाशगंगाएं हैं। अभी तक की ज्ञात आकाशगंगाओं में अबेल 2029 ब्रह्मांड की सबसे बड़ी आकाशगंगा है आकाशगंगा है। इसका व्यास 556 लाख वर्ष है। यह हमारी आकाशगंगा से 80 गुना ज़्यादा बड़ी है। यह धरती से 107 करोड़ प्रकाश वर्ष दूर है। ओके, एक बार और सुन लीजिए। हमारी आकाशगंगा की तरह ब्रह्मांड में अनेक आकाशगंगाएं हैं। अभी तक की ज्ञात आकाशगंगाओं में अबेल 2029 ब्रह्मांड की सबसे बड़ी आकाशगंगा है। इसका व्यास 56 लाख प्रकाश वर्ष है। यह हमारी आकाशगंगा से 80 गुना ज़्यादा बड़ी है। यह धरती से 107 करोड़ प्रकाश वर्ष दूर है। ओके, ये आपका इम्पोर्टेंट चैप्टर भी है, आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ओके।